तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ data recovery के बारे में कि data recovery कैसे काम करती है और क्या आप जो है बहुत सारे पुराने डेटा को रिकवर कर सकते हैं या नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट के करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल ना भूलें, साथ ही उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि बहुत सारे लोग आते हैं और सब्सक्राइब करके नहीं जाते हैं, इसलिए आप मेरा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब हम चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा टॉपिक था data recovery, यानी कि जब भी आप किसी फाइल को डिलीट करते हैं, किसी फोल्डर को डिलीट करते हैं, किसी भी मीडिया को डिलीट करते हैं, तो वहाँ पर आप किसी भी data recovery software या किसी भी data recovery एप्लीकेशन से उस फाइल, उस सॉफ्टवेयर या कोई भी चीज़ आपकी जो डिलीट हो चुकी है वो रिकवर हो जाती है। तो ये कैसे काम करता है, तो हम सबसे पहले data recovery के पहले जानते हैं कि फ़ाइल्स डिलीट कैसे होती हैं। तो मान लीजिए कि आपका smartphone ही हो या आपका computer सिस्टम हो जिसमें हार्ड ड्राइव लगा है, तो वहाँ पे उस computer सिस्टम में क्या होता है कि जब भी आप किसी फ़ाइल को डिलीट करते हैं तो वहाँ पर हार्ड ड्राइव में आपका सिस्टम कहता है कि ये जो फ़ाइल है इसको डिलीट कर दो। वो फ़ाइल ये ऐसे नहीं कहता है, वो ये कहता है कि इस लोकेशन पर, ये जो लोकेशन है यानी कि इस फाइल का जो लोकेशन है उसको डिलीट कर दो। यानी कि आपका computer सिस्टम क्या करता है, उस फाइल को डिलीट नहीं करता है, बस उसके एड्रेस यानी कि उसके लोकेशन को डिलीट कर देता है। जैसे कि मान लो कि आपके घर जाना है, ठीक है, आपको अपने घर जाना हो, ठीक है, आप अपने घर गए, आपको अपने घर का लोकेशन नहीं पता है तो आप कैसे जाएंगे। वैसे ही अगर हार्ड ड्राइव में किसी भी फाइल का लोकेशन नहीं होगा तो आप उसे कैसे ट्रैक कर पाएंगे। इसीलिए हार्ड ड्राइव क्या करता है, वो बस लोकेशन डिलीट करता है। यानी कि अगर आपने कोई फाइल डिलीट कर दी है तो उस वक्त वो फाइल पूरी डिलीट नहीं होती है, उस वक्त बस उसका लोकेशन यानी कि उस फाइल का एड्रेस आपकी जो हार्ड ड्राइव से है या आपका जो एस एस डी या कोई आपका मेमोरी कार्ड है उससे डिलीट होता है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे data recovery के बारे में। अब data recovery में क्या होता है कि वो एक्चुअली तो आपकी ओरिजिनल फाइल डिलीट नहीं होती है, लेकिन data recovery में क्या किया जाता है, आपकी फ़ाइल जो है उसके एड्रेस को फाइंड किया जाता है, क्योंकि आपके हार्ड ड्राइव ने केवल उसके एड्रेस को डिलीट किया है, फाइल को डिलीट नहीं किया है। यानी कि data recovery क्या करता है कि उस फाइल के एड्रेस को फाइंड करता है और आपकी फाइल जो है रिकवर हो जाती है। अब हम बात करते हैं data recovery के कुछ प्रिकॉशंस के बारे में। मान लीजिए कि आपको data recovery करना है या आपकी कोई फाइल डिलीट हो गई, तो उसी वक्त आपका computer सिस्टम है उसको यूज करना छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप यूज कर लेंगे तो हो सकता है कि उस लोकेशन पर कोई दूसरी फाइल आ जाए और वो फाइल दब जाए और फिर वो पुरानी फाइल आपको ना मिले। तो यहाँ पर आपको क्या करना चाहिए, जब भी आपका कोई फाइल डिलीट हो उसी वक्त आप किसी data recovery software से उसको रिकवर कर लें, जितना जल्दी हो सके उसको, यानी कि उस फाइल को आप रिकवर कर लें। इससे क्या होगा कि उस लोकेशन पर कोई दूसरी फाइल नहीं जाएगी।
होता क्या है कि जब भी आप किसी फाइल को डिलीट करते हैं तो उसकी लोकेशन डिलीट होती है, लेकिन वो फाइल वहीं होती है। तो अब उस लोकेशन पर कुछ रखा जा सकता है, यानी कि दूसरी फाइल रखी जा सकती है। तो अगर कोई computer सिस्टम में आपकी नई फाइल आ गई और उस लोकेशन पर चली गई तो वापस से उस फाइल को आप रिकवर नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अब उस लोकेशन पर पुरानी फाइल नहीं है और उस लोकेशन पर नई फाइल है। यही आप यूज कर सकते हैं laptop बाई या computer बाई या सेल करते हुए। मान लीजिए कि आपको किसी computer को सेल करना है सेकेंड हैंड, तो आप क्या कीजिए, आप बस फॉर्मेट करके मत दे दीजिए, क्योंकि एक्चुअली फॉर्मेट करने के बाद आपके हार्ड ड्राइव पे जितने भी फाइल्स थे पहले उनकी लोकेशन डिलीट हो गई होगी, उनकी फाइल पूरी डिलीट नहीं होगी। तो आपको क्या करना होगा, जब भी आप laptop या computer सिस्टम सेल करें तो वहाँ पर आप पहले फॉर्मेट मार लीजिए और फिर आप क्या कीजिए, उस जगह पर नया डेटा डाल दीजिए, यानी कि कुछ डेटा कॉपी पेस्ट कर दीजिए जो कि जंक डेटा हो, यूजफुल नहीं हो आपके लिए, उसको पेस्ट कर दीजिए और फिर से फॉर्मेट मार दीजिए। इससे क्या होगा कि जो पुरानी फाइल होगी वो नहीं रिकवर हो पाई है, क्योंकि उसका एड्रेस भी डिलीट हो गया और अब उस जगह पर नई फाइल आ गई। तो अगर कोई यूजर जो ख़रीदा है आपके laptop या computer सिस्टम को, वो आपकी फाइल को रिकवर नहीं कर पाएगा। बाय द वे बताइएगा कि कैसा लगा आपको वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो बिल्कुल लाइक, और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें तो बिल्कुल ना भूलें, साथ में उस बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। आप मुझे इस चैनल पर यह भी बता सकते हैं कि आपको इस चैनल पर किस टाइप की वीडियोज़ चाहिए और मुझे इस चैनल पर किस टाइप की वीडियोज़ बनानी चाहिए। मैं मिलता हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। Thank you and bye bye.